फ्रेंड्स, मैं फार्मासिस्ट Pranjali Satpute मेरे इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करती हूं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ketoconazole Cream के बारे में, जो कि एक प्रकार की एंटीफंगल क्रीम है। मतलब इसमें जो मेन कंपोजिशन है, जो मेन ड्रग है, उसका नाम है कीटोकोनाजोल, जो कि एंटीफंगल क्लास से बिलोंग करने वाला ड्रग है, दवा है, जिसका उपयोग मुख्य रूप से फंगल इन्फेक्शन में किया जाता है। मतलब यदि किसी व्यक्ति के स्किन पर किसी प्रकार का कोई फंगल इन्फेक्शन हुआ है तो उसे ट्रीट करने के लिए डॉक्टर द्वारा इस ketoconazole Cream को प्रिस्क्राइब किया जाता है। दोस्तों, मार्केट में कीटोकोनाजोल 2% वाले और भी बहुत सारे क्रीम्स अवेलेबल है, अलग अलग ब्रांड नेम से, जैसे कि केजर क्रीम हो, कीटोस्टार क्रीम हो या फिर कैंडिड केजर क्रीम हो। तो इनमें से आप कौन सी भी एक क्रीम ले सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इन सभी क्रीम्स में आपको कीटोकोनाजोल 2% की स्ट्रेंथ में ही देखने को मिलता है। सो, दोस्तों, आगे हम इस वीडियो में इस ketwincream के बारे में पूरी विस्तार में जानकारी लेंगे कि मतलब इस क्रीम को डॉक्टर द्वारा किन किन परेशानियों में, बीमारियों में प्रिस्क्राइब किया जाता है, मतलब इस क्रीम के यूजेस क्या है, डोसेज क्या है, साइड इफेक्ट, प्रिकॉशन, इन सभी के बारे में पूरी विस्तार में जानकारी लेंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों, नीचे का जो रेड वाला सब्सक्राइब बटन दिखाई दे रहा है उसे जरूर प्रेस कीजिएगा। इससे क्या होगा, हमारे इस चैनल पर आगे medicine से रिलेटेड जितने भी वीडियोस अपलोड हो गए वो सबसे पहले आपको देखने को मिलेंगे और वो भी बिल्कुल फ्री में। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं इस ketwincream के कंपोजिशन के बारे में कि मतलब इसमें कंपोजिशन के तौर पर कौन कौन से इंग्रेडिएंट को ऐड किया गया है। तो दोस्तों, इसमें सिंगल कंटेंट आपको देखने को मिलेगा जिसका नाम है ketoconazole IP. IP it means Indian pharmacopoeia. तो यहाँ पर आपको कीटोकोनाजोल 2% की स्ट्रेंथ में देखने को मिलता है। तो दोस्तों, ये जो कीटोकोनाजोल है ये एक प्रकार की एंटीफंगल ड्रग है जो एजोल ग्रुप से बिलोंग करती है, जिसका उपयोग मुख्य रूप से दांत खाज खुजली को ठीक करने के लिए किया जाता है। मतलब स्किन में यदि किसी प्रकार का कोई फंगल इन्फेक्शन हुआ है तो ऐसे कंडीशन में इस क्रीम का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों, इस क्रीम को एथलेट फुट में भी इस्तेमाल किया जाता है। इसमें क्या होता है दोस्तों, हमारे जो पैरों की उंगलियां होते हैं उसके बीच में सड़न सी हो जाती है, बहुत ज़्यादा खुजली वगैरह रहती है, तो ऐसे कंडीशन में इस एथलेट फुट में डॉक्टर द्वारा इस क्रीम को प्रिस्क्राइब किया जाता है। साथ ही रिंगवॉर्म में भी इस क्रीम का इस्तेमाल किया जाता है। इसमें क्या होता है दोस्तों, हमारे स्किन पर बहुत ही ज़्यादा दांत खाज खुजली वगैरह रहती है, तो ऐसे कंडीशन में डॉक्टर द्वारा इस रिंगवॉर्म यानी कि स्किन पर चकत्ते वगैरह पड़ जाते हैं, तो ऐसे कंडीशन में इस क्रीम का इस्तेमाल किया जाता है। मतलब दोस्तों, ओवरऑल देखा जाए तो ये जो क्रीम है ये फंगल इन्फेक्शन के कारण होने वाली दांत खाज खुजली को ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इवन जांघों के बीच में होने वाली खुजली को ठीक करने के लिए भी इस क्रीम का उपयोग किया जाता है। तो चलिए दोस्तों, अब जानते हैं कि इस क्रीम को किस तरह से लगाया जाता है, मतलब इसे इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है।
तो दोस्तों जहां पर भी आपको दाद khaj khujli की प्रॉब्लम है उस जगह को पहले अच्छे से वाटर से क्लीन करें, उसके बाद उस जगह को सुखा लें और वहां पर हल्के से उंगलियों की मदद से आप इस क्रीम को वहां पर अप्लाई करें। दोस्तों ये क्रीम आप दिन में दो बार भी लगा सकते हैं। और यदि साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए, मतलब ये क्रीम लगाने के बाद कौन-कौन से दुष्परिणाम देखने को मिलते हैं इसकी बात की जाए तो इसके कारण जहाँ पर भी क्रीम अप्लाई किए वहाँ पर थोड़ी सी जलन रह सकती है, ईचिंग रह सकती है या फिर ड्राइनेस, बर्निंग सेंसेशन भी हो सकती है। तो ऐसे कंडीशन में दोस्तों यदि आपको ये कुछ साइड इफेक्ट देखने को मिल रहे हैं तो आप क्रीम को लगाना बंद करें और अपने डॉक्टर की सलाह अवश्य लें। दोस्तों प्राइस की बात करें तो ये 30 ग्राम की क्रीम आपको आपके नज़दीकी किसी भी मेडिकल शॉप पर आसानी से 140 रुपये में मिल जाएगी। तो प्राइस की बात करें तो ये 30 ग्राम की क्रीम आपको आपके नज़दीकी किसी भी मेडिकल शॉप पर आसानी से 140 रुपये में मिल जाएगी। दोस्तों ब्रांड के अनुसार इसकी प्राइस में थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है। यदि आप दूसरे ब्रांड की क्रीम लेते हैं तो वो हो सकता है इससे प्राइस में कम भी हो सकती है, ज़्यादा भी हो सकती है। तो ये पूरी तरह से आप पर डिपेंड करता है कि आप कौन से ब्रांड की क्रीम ले रहे हैं। ध्यान रहे दोस्तों, प्रेग्नेंट महिलाएं इस दवा का यूज़ ना करें या फिर इस क्रीम का इस्तेमाल करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर की सलाह अवश्य लें। और यदि कोई व्यक्ति इस कीटोकोनाजोल ड्रग से एलर्जिक है तो वे इस क्रीम का इस्तेमाल ना करें। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। I hope you liked this video. If so then don't forget to like, share, comments and of course subscribe our YouTube channel for medicine and health related videos. Thank you. Thank you for watching.